जहां पर ये बैठक इस वक्त शुरू हो चुकी है, आगे की रणिती पर इस बैठक में INDIA की तरब से चर्चा की शुरुवात हो चुकी है और अब इस ही बैठक में INDIA के तमाम नेताओं की मौचूद की दिली में ये बैठक इस वक्त चलती हुई अब ये देखना होगा कि इस बैठक में चर्चा में क्या क्या शामिल रहा क्योंकि ये माना जा रहा है और जब भी INDIA के निताओं से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि भाई बहुत सारे विश हैं आगे के हमारी रणनीती क्या होगी? क्या हम वेपक्श की भूमिका दिभाएंगे? क्या हम अपने आपको दावेदार सरकार के तौर पर मानते हैं? हमारे पास क्या वो फिगर है? किस रूप में है? ये तमान चीज़े गीति इश कुमार को ले कर कि भी क्या स्थिती होगी? इस पर चर्चा इसी बैटक में होगी, क्योंकि INDIA यानि कि सभी सहयों की दलो का जो ये गड़बंधन है, इस गड़बंधन में सबकी सहमती बहुत जरूरी है, सबकी सहभागिता बहुत जरूरी है और यही सुरिश्चित इस बैटक में किया जाएगा कि आखिर आगे करना क्य है कि सुरूप में करना है, हाला कि एक स्वर ये भी कि भाई विपक्ष और मजबूत विपक्ष के तौर पर जब हमें ये संख्याबल मिला है तो हमें यही भूमी का आदा करनी चाहिए, तो क्या इस दिशा में INDIA आगे बढ़ेगा, इस पर भी इस बैठक में चर्चा होगी हाला कि ये बैठक शुरू हो चुकी है, रिटोरिया, राहोल, प्रियंका, गांदी, तमाम लोकों की मौझूद की, इस वक्त खडगे के आवाज पर INDIA के नेताओं की मौझूद की है, जो बैठक इस वक्त चल रही है, और अगर जार्खन की बात कर लें, तो जार्खन के वक्त भी चलती हुई, हमारे समवारदाता शिवम इस वक्त हमारे साथ जोड़का है, शिवम कई तरह की खबरे साबने आ रही है, बड़ी तेची से खबरे, ये भी कि बाई, साथ जून की तारीक जब सरकार बनाने के लिए आमंतरन भी मिला है, NDA को, क्या इस तरह की भी को रनीत कारें, वो बखुबी समझते थे, कि परड़ाम जिस तरीके के बाद आएं, उसके बाद स्वबाविक तोर पर बीजेपी इन सब चीजों में जल्दवाजी करेगी, और वही हुआ, NDA की पहले बैटक बुलाई गई, सबसे समर्तन पत्र ले लिया गया, प्रदान मंतर बखुबी, कॉंग्रेस और इंडिया गटबंदन समझता था, यही एक बज़े है, कि कली बैक डोर से बादचीत का दौर सुरू हो गया था, आज भी इंडिया अलाइंस की बैटक शुरू हो चुकी है, लगबग 10-15 मिनट का समय बित गया है, बड़ी बात यह है कि इंडिय पाजी नहीं करना चाहता है, वो हर दल इंडिया अलाइंस का चाहिए, वो कॉंग्रेस हो, आर जेडी हो, आम आदनी पार्टी हो, सियम इस्टले नो तमिलाडू से, अभिशेक बनर जी हो, आम आदनी पार्टी से संजय सिंग हो, यह तमाम नेता है, सब चाहते हैं कि जो भी फैसला हो, वो इंडिया गटबंदन की बैटक में हो, ताकि भविस्त में भी यह गटबंदन आगे कंटीनियू करता रहे, आने वाले समय में महाराष्ट में चुना हो है, हर्याडा में चुना हो है, और भी कई राजियों में चुना हो है, ऐसे में इंडिया गटबंदन यह बिसे ध्यान दख रहा है कि ततकालिक लाब से बहता रहे कि दिग्रकालिक सोच की जाए हलाकि इंडिया अलाइंस में भी कई असे नेता है जिनका मानना है कि इंडिया अलाइंस को जो मेंडेट मिला है